हमारे हां हार्ट अटेक की awareness बिलकुल नहीं है, लोगों को हार्ट अटेक होता है, उस वक अगर emergency treatment रिटमेंट मिल जाए, उस वक लोगों को समझ में आ जाए, तो मरीज की जान नहीं जाती, एक बंदे ने उसने बताया कि मैं जहाज में सफर कर रहा था लाहूर से किराची और तो मेरे बरावर में एक लड़का बैठा वो अराउंड 35 यर्स का था बिल्कुल सही था बाते कर रहा था जब जहाज टेक ओफ करने लेगे को घबरार सी मैसूस हुई उसको पसीना वगरा आया और उसने चैस की बार वापस मुड़के लाहर गई। और बार बार ने पता चला उसको हार्ट एक रवा था विए टेख होगे किसी का बेटा था वो किसी के का शोहर आख और वो किसी का भाई था और इस तरह टाल योगज गई तो कि उन पर क्या गुजरी होगे तो मैं बार बार यही-क है य होनी चाहिए और खास कर कि एकर प्राइब कर रहा है और सौरा एक सब्सक्त कर रहा है और चेस्ट के साइड में हैवीनस महसَ सूरी हzess रहा है दर्द महसं सूरा कर दर्द के साइड पैसा लगता हो जैसे हाइवीनस मैसूस हो रही हो, सांस फूल रही हो और घबराट हो रही हो और पसीना आ रहा तो ECG बहुत जरूरी है और उसका अंदाज़ा आप लोगों को होना चाहिए कि इसको हार्ट अटेक हो रहा है उस वक्त अटे टाइम आप उसको डिस्प्रीम चबा के दे दे और एंजसीड दे दे तो हार्ट अटेक डिले हो जाएगा जब तक वो हस्पताल पहुंचेगा उसकी जान बच जाएगी तो आप लोग अपने घरों में हर जगा डिस्प्रीम जरूर रखा करें इमजनसी में देने के लिए वो चबा के खाना है सब लिगमल ताके फॉरन उसका असर हो और और पेशन की जान बचा दूसरी चीज में सबसे इंपॉर्टन कहरें हमारे हम जो मर्द हजरात होते हैं वो अपनी तकलीफ को बहुत कम शो करते हैं तो बाद अफ़ ऐसा होता है कि रात को गया और तब्यत खराब हो ली तो वो जाहिर नहीं करते कि हाँ थोड़ में 70% जो होते हैं वो जैनुवन होते हैं कि उनको प्रॉब्लम होती है 30% ऐसे होते हैं जो जैनुवन नहीं होते हैं लेकिन प्लीज आप लोग अगर मर्दों में या आदत होती है वो अपनी तकलीफ को बरदाश कर लेते हैं तो इसलिए अगर ऐसी कोई भी तकलीफ हो अच किसी की जान बसकते कि यो हार्ट अटेक में टाइम बहुत मैटर करता है डिले होने से बहुत डैमेज हो जाता है